Hello everyone, I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे, अपना ख्याल रख रहे होंगे प्रॉपर। मैं अनु सिंह आप सभी की मैथ्स की एजुकेटर, आप सभी का बहुत प्यारा welcome करती हूँ आपके science Adda twenty four seven पे। कभी ना कभी कहीं ना कहीं सबको ये प्रॉब्लम आता है और सब अपने आप को डीमोटिवेट समझ करते हैं उस टाइम पे और समझते हैं कि वो अच्छे हैं ही नहीं, पढ़ाई में बिल्कुल अच्छे नहीं है, ये बिल्कुल नॉर्मल नहीं है उनके साथ। लेकिन मैं आपको बता दूं ये बात बिल्कुल नॉर्मल है। अब सोच रहे होगे कि मैम किस चीज के बारे में बात कर रही है, इस चीज के बारे में। पढ़ा हुआ याद नहीं रहता, सब भूल जाते हैं, सबके साथ होता है। अगर आपके साथ ऐसा हो रहा है तो बिल्कुल आप भी नॉर्मल है। इससे आपको ये फील करने की जरूरत नहीं है कि मैं पढ़ नहीं सकता या मैं पढ़ नहीं सकती, मैं कुछ कर नहीं सकता, बिल्कुल नहीं। आप भी पढ़ के कुछ भूल जाते हैं, ये बिल्कुल नॉर्मल बात है। सब कुछ पढ़ा हुआ याद रहे, ये एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बच्चे ही कर सकते हैं। अगर आप सोचो ये प्रॉब्लम क्रिएट करता है कि मैम हमने कल पढ़ा था आज भूल गए, परसों पढ़ा था मैम फिर भूल गए, होता है, सबके साथ होता है। अगर आपका दिमाग सब कुछ पढ़ा हुआ या आपके साथ दिन भर में कितनी सारी चीजें होती हैं, अगर दिमाग सब कुछ याद रखने लगे तो हम पागल ना हो जाए, खिचड़ी ना पक जाए। आप हर एक चीज याद कर रहे हो, आपके साथ सुबह से लेकर शाम तक रोड पे क्या हुआ, घर में क्या हुआ, ऑफिस में क्या हुआ, आ, क्लास में क्या हुआ, कोचिंग में क्या हुआ, किसने क्या बोला, अगर इतना कुछ याद रखने लगे हम तो हमें प्रॉब्लम ना हो जाए, थोड़ा सा हम पागल ना हो जाए, दिमाग की खिचड़ी ना पक जाए। तो this is very normal. लेकिन प्रॉब्लम ये होती है कि मैम हमें जो याद रखना है वो भी नहीं याद रहता है, तो उसके लिए क्या करना है, ये सबके साथ होता है, मेरे साथ भी होता है, आपके साथ भी हो रहा होगा, तो इसमें परेशान नहीं होना है। इसमें ये नहीं है कि मैम मैं बहुत खराब हूँ, मेरे से कुछ नहीं होगा, ऐसा नहीं है। कुछ टिप्स फॉलो करना है आपको, खास करके स्टडी की चीजें। हम कोई चीज देखते हैं, किसी से बात करते हैं तो वो हमें याद रहता है। लेकिन लेकिन अगर मैं आपको बताऊं बच्चा, कुछ चीजें जो है अगर हम अपनी स्टडी के साथ करें, ये तीन टिप्स जो है ये मैंने अपने टाइम पे बहुत, मेरा जब टेंथ का जब रिजल्ट आया था तो मैथ्स के मार्क्स बड़े कम आए थे, सेवेंटी फाइव वाइव आया था। लेकिन फिर मैंने ट्वेल्थ में यही चीज, यही कॉन्सेप्ट अपनाया, भाई मेरे मैथ्स के मार्क्स अच्छे हो गए। तो करना क्या है, सबसे पहला टिप्स, पहला number tips, less study but good study and quality study. करना क्या है, कम पढ़ो, ऐसा नहीं दस दस घंटे लगे पड़े हो, बारह बारह घंटे लगे पड़े हो, इससे नहीं सिलेक्शन होता है, इससे रिजल्ट अच्छा नहीं होता है। क्या आप इंपॉर्टेंट पढ़ रहे हो, अपने सिलेबस के हिसाब से पढ़ रहे हो, कितना क्वालिटी एजुकेशन कर रहे हो, कितना क्वालिटी पढ़ाई आपकी हो रही है, इस पे डिपेंड करता है। आप भले ही दो घंटे पढ़िए, लेकिन वो पढ़ाई आपके सिलेबस, आपके रिजल्ट से रिलेटेड होना चाहिए। कभी कभी ऐसा होता है कि हम पूरा हंड्रेड परसेंट पूरा करने के चक्कर में अपना रिजल्ट खराब कर बैठते हैं। हम वो सब पढ़ रहे होते हैं जो हमारे पेपर में, पेपर के लिए इंपॉर्टेंट है ही नहीं। तो पहले आपको ये पता लगाना है कि आपका हर चैप्टर में वो कौन कौन सा पार्ट है जो इंपॉर्टेंट है और जो आपके पेपर में बार बार पूछता है। वो रूल हमेशा अस्सी ट्वेंटी का होता है।
ट्वेंटी ट्वेंटी एटी कह लो, एटी ट्वेंटी कर लो। हमेशा ऐसा होता है कि हंड्रेड में से हंड्रेड में से हम अस्सी परसेंट पढ़ रहे होते हैं और रिजल्ट खराब कर लेते हैं। अस्सी परसेंट का इतना इंपॉर्टेंस है ही नहीं आपके सिलेबस में। वो जो ट्वेंटी परसेंट है ना, वही आपका हंड्रेड परसेंट का रिजल्ट बनाएगा और सिलेबस भी हंड्रेड परसेंट से आपका वही आएगा। आपने कभी सोचा है हमारे देश में जो क्राइम्स हो रहे हैं, क्या वो अस्सी परसेंट लोग कर रहे हैं? नहीं, बीस परसेंट लोग मिलकर हंड्रेड परसेंट का क्राइम कर रहे हैं। हमारे देश में जो अल्कोहल कंजम कंजम्पशन होता है, बीस परसेंट लोग ही हंड्रेड परसेंट अल्कोहल पी जाते हैं। तो कहीं ना कहीं ट्वेंटी परसेंट चीज ही है ना। तो आप देखते हैं कभी कभी कि बीस परसेंट बच्चे ही पास होते हैं तो हंड्रेड परसेंट का रिजल्ट बन जाता है। भाई बीस परसेंट बच्चे पास हो गए इतने में से हमारा सीट फिल हो चुका है। तो कहीं ना कहीं आपको ये देखना अपना इंपॉर्टेंट आप उस बीस परसेंट में है कि नहीं, आपको ये चेक करना है। तो आपको हर चैप्टर हर सिलेबस का वो ट्वेंटी परसेंट का जो इंपॉर्टेंट पार्ट है ना, उसको सेलेक्ट करना है, उसको पढ़ने की कोशिश करना है। वो बिल्कुल नहीं पढ़ना है जो आपके सिलेबस में नहीं आता है। क्लियर? अगर मैं बात करूं दूसरा, बच्चा सुबह सुबह पढ़ना, मैं ये नहीं कहूंगी कि आप, आप अपना रूटीन चेंज करो, लेकिन अगर आप चाहोगे ना तो ये रूटीन दो तीन दिन में ही चेंज हो जाती है। सुबह का जो माहौल, शाम का माहौल कैसा होता है, लगभग अस्सी परसेंट लोग जग रहे होते हैं, इधर शोर उधर शोर, दिन भर की थकान। अगर आप ये सोचो कि स्कूल से आ गए, कॉलेज से आ गए, पढ़ के आ गए, फिर आप बैठ के रात में पढ़ाई करोगे, तो वो कॉन्सेंट्रेशन दिमाग में, वो कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पाओगे आप। आप सो जाओ। मैंने हर टॉपर्स को देखा है, एक तो मैंने टॉपर थी, उन्होंने मतलब I S थी, मैंने उनका देखा था, वो दो बजे उठ आते ही सो जाती थी, सात आठ बजे, रात में दो बजे उठ जाती थी। उस समय क्या होता था, उनका घर के सारे लोग सो जाते थे, कॉलोनी पूरी पूरी वो शांत हो जाती थी, तो बस बालकनी में निकल के लैम्प जला के वो पढ़ाई करती थी। आसमान को भी हमेशा याद रखना, खुले आसमान के नीचे ज्यादा माइंड हमारा काम करता है रेदर देन हम एक बंद कमरे में बैठ के पढ़ाई कर रहे हैं। प्रेशर रिलीज होता है, आप लोग को पता है हर चीज एक प्रेशर रिलीज करती है। तो अगर आप बाहर बैठ के पढ़ाई करोगे ना तो आपके साथ ज्यादा फायदा होगा। तो सुबह उठने की आदत डालो, सुबह उठ के पढ़ाई करो, क्योंकि ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है। रिवीजन करो, प्रैक्टिस करो। सुबह सुबह उठ के आपको जो सबसे टफ लगता है कि भाई मेरे को सबसे टफ फिजिक्स लगता है, तो मैं पहले सुबह उठ के दो घंटे सुबह पढ़ लूंगा, दिन भर में बस उसको रिवीजन करूंगा। तो यही काम होना चाहिए। सुबह उठ के सबसे पहले टफ पार्ट उठाओ, टफ चैप्टर, टफ सब्जेक्ट उठा के पढ़ लिया, फिर दिन भर बस आप दो तीन घंटे भी पढ़ रहे हो ना, सफिशियंट है। सुबह का तीन घंटा is equal to दोपहर से लेकर रात तक का छह घंटा, आठ घंटा, ये याद रखिएगा। Next part, take break during study. बच्चे क्या करते हैं कि चार घंटे दस घंटे कंटिन्यू पढ़ रहे हैं।
सबसे पहली प्रायोरिटी आपकी किसी भी चीज में होनी चाहिए तो वो आपकी हेल्थ होनी चाहिए। अगर आपका हेल्थ अच्छा है तो दुनिया का कोई रिजल्ट आपको आप पास होने से हंड्रेड परसेंट लाने से नहीं रोक सकता, कोई सिलेक्शन आपको नहीं रोक सकता आपका, अगर आपका हेल्थ अच्छा है। जिस दिन ये हेल्थ खराब हुआ ना, उस दिन कितनी भी पढ़ाई कर लो, कितनी भी मेहनत लगा लो, ये दिमाग काम नहीं करेगा। तो दिमाग को रेस्ट देने के लिए हर मतलब कि पंद्रह मिनट का लगभग पांच दस से पंद्रह मिनट का आपको क्विक ब्रेक लेना चाहिए, रेस्ट लेना चाहिए पढ़ाई करते वक्त। अगर आपने सोचा है कि सुबह आप चार घंटे पढ़ोगे उठ के, तो एक घंटे बाद पैंतालीस मिनट बाद आप पांच मिनट का ब्रेक ले लो। ब्रेक का मतलब ये नहीं होता है कि उठे पढ़ाई करने फिर सीधे कल बैठ रहे हो पढ़ने के लिए। ब्रेक का मतलब होता है, इसलिए सुबह का ब्रेक जो होता है ना वो ज्यादा फायदे होगा। क्यों? क्योंकि कोई होएगा ही नहीं आपसे बात करने के लिए। आप उठोगे, थोड़ा टहलोगे, एक, एक गाना सुन लिया, इधर उधर देखा, पानी पिया, फिर आके पढ़ाई करने, कोई है नहीं ना बात करने के लिए, ना फोन डिस्टर्ब करेगा ना कुछ। रात में तो किसी का ही मैसेज आ गया, कुछ भी आ गया, कोई भी नोटिफिकेशन खुल गया, सुबह तीन बजे, चार बजे, पांच बजे तो कोई नहीं उठा रहता है, कोई आपको डिस्टर्ब नहीं करेगा। तो this is the best time. ये तीन अगर टिप्स आप फॉलो कर रहे हो तो जो आप चाहते हो वो होगा, जो आप याद रखना चाहते हो वो ऑब्वियस सी बात है आपको याद रहेगा। तो ये टिप्स आपको जरूर से फॉलो करना है अपनी लाइफ में, सिर्फ अभी के लिए नहीं। पी एम मोदी तक ये रूल फॉलो करते हैं, आपको पता है पी एम मोदी चार बजे जग जाते हैं, अक्षय कुमार सुबह तीन बजे जग जाते हैं। तो सोच लो इतनी बड़ी बड़ी हस्तियां इतना क्यों, मतलब मेहनत क्यों कर रही हैं? ये चीज खराब नहीं, ये चीज बहुत बेनिफिशियल है, इसलिए वो मेहनत कर रही है। इसी के साथ पढ़ाई तो करना ही है। मैं हम मैं बता रही हूँ, दिवाली का सेल लाइव हो चुका है। कोई भी बैच, हर बैच पे तिरेपन परसेंट का फ्लैट ऑफ चल रहा है। कोड लगाना है जो आपको, वो अनु ट्वेंटी कोड लगाना है। कोई भी डाउट है, अगर आप मेरा कोड लगा रहे हैं, डाउट आ रहा है, आप इस पे मेल कीजिए Anu dot Singh at the rate Adda twenty four seven dot com पे कि मैम आपका कोड लगाया है, रिक्वायर्ड ग्रुप जो भी आप बता रहे हो वहाँ पे ऐड करते हुए चलिए, हम मैं आपको वहाँ पे पर्सनली कनेक्ट करते हुए चलूंगी। अब बताती हूँ आपको अगर लेना क्या है, मैं आपको सजेस्ट करूँ महापैक। महापैक अगर आप लेते हो तो आपको बुक घर पहुंचाया जाएगा, बुक की टेंशन खत्म, दो साल की वैलिडिटी, इलेवेंथ में हो तो ट्वेल्थ की भी खत्म और आगे जाके आपकी, ठीक है, सी यू ई टी की भी खत्म। ट्वेल्थ में हो तो आप पढ़ो, किसी और को फिर अगले साल दे दो। अपकमिंग बैचेस, ऐसा नहीं है कि अगर आप इलेवेंथ में हो तो ट्वेल्थ में कोई बैच आए तो आप नहीं ले सकते भाई, सी यू ई टी का नया बैच आएगा आपको फ्री मिलेगा। इसमें मॉक टेस्ट और उसका वीडियो सॉल्यूशन, इनरोल कैसे करना है ये देख लेते हैं। अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन डालोगे, यहाँ जाओगे, ऑल कोर्सेज में जाना है, ऑल कोर्सेज में जाके C U E T U G P G entrance में जाना है, सी यू ई टी यूजी महापैक में आ गए। महापैक में आने के बाद आपको सी यू ई टी सारे सारे कोर्सेज से रिलेटेड है। आप यहाँ जाके आपने किया, हमने आपको जैसा बताया, ग्यारह बुक्स, वीडियो, इतने ई बुक्स, टेस्ट सीरीज, इतने लाइव क्लासेस, दो साल की वैलिडिटी, सब मिल रहा है भाई, सब। बाय now पे क्लिक करना है बस, और सिंपल सा कोड है A N U Anu twenty code use कर देना है। जैसे ही कोड यूज किया आपको इतना तिरेपन परसेंट का ऑफर मिल गया। फिर मुझे क्या कर दिया, नाम, बैच मेल कर दिया मुझे। अगर मैं बात करूं, अगर आपको किसी बैच में जाना है बच्चा, ऑल कोर्सेज में गए, ऑल कोर्सेज में जाने के बाद सिंपल बस वहां जाने के बाद आपको क्या करना है, ऑल कोर्सेज में जाने के बाद सीयूटी यूजी में जाने के बाद साइंस पे जाना है, आपको मिलेगा समर्थ बैच। समर्थ बैच में जाने के बाद मैं आपको दिखाई देती हूँ all courses, U G P G, C U T U G, science. Samarth batch बच्चा अभी अभी लॉन्च हुआ है, चार तारीख से नया बैच स्टार्ट हो रहा है। इसमें आप लोग को ई बुक्स, टेस्ट सीरीज और लाइव क्लासेस मिल रही हैं। एक साल की वैलिडिटी है। आपने अनु ट्वेंटी कोड यूज किया, जैसे ही अप्लाई किया forty three, fifty three percent, चार हजार दो सौ, भाई सात हजार, चार हजार यूं खत्म कर देते हो। इन्वेस्टमेंट करना है ना, खुद की पढ़ाई पे करो, ताकि आप लोगों को वो पे करे ना जब, तो अच्छा लगे कि हाँ भाई समय रहते, सही समय रहते मैंने सही कदम उठा लिया था। पढ़ाई करते रहो, अपना करियर बना लो, ऑल the best, हमें और कुछ नहीं चाहिए। Thank you so much.